Hello everyone, welcome to my channel Alankrita Education Hub. I hope you all are good. ये मैं वीडियोस लेके आई हूँ हमारे Constitution में जो आर्टिकल्स हैं उनके ऊपर। पिछले वीडियोस में 51 ए आर्टिकल्स तक मैं कवर करवा चुकी हूँ। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं, इस समय एग्जाम्स का सीज़न चल रहा है और यूपीपीसीएस जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण परीक्षा है, ये ज़्यादा महीने इस एग्ज़ाम में नहीं बचे हैं, जून में ये पेपर होना है और उसी के पर्सपेक्टिव से अब मैं सारी वीडियोस अपलोड करूंगी। तो आइए शुरू करते हैं आर्टिकल 52 से। आर्टिकल 52 क्या कहता है? ये प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के बारे में बताता है, यानी भारत के राष्ट्रपति के बारे में जिक्र आर्टिकल 52 में है। फिर executive power of the union, ठीक है, संघ की जो कार्यकारिणी शक्ति है वो आर्टिकल 53 में है। फिर आर्टिकल 54 में क्या है? इलेक्शन ऑफ द प्रेसिडेंट, यानी प्रेसिडेंट के चुनाव के बारे में, ठीक है। फिर है आर्टिकल 55, ये क्या कहता है? Manner of election of the president, ठीक है, कि प्रेसिडेंट का जो इलेक्शन है वो किस ढंग से होगा। फिर आर्टिकल 56 क्या है? Term of office of the president, यानी प्रेसिडेंट का जो कार्यकाल है वो कितने वर्ष का है उसके बारे में है। फिर आर्टिकल 57 में है एलिजिबिलिटी ऑफ री इलेक्शन, यानी पुनः निर्वाचित, ठीक है, कि क्या राष्ट्रपति पुनः निर्वाचित हो सकता है, तो ये पुनः निर्वाचित होने की जो योग्यता वो आर्टिकल 57 में है। फिर आर्टिकल 58 क्या कहता है कि प्रेसिडेंट का चुनाव लड़ने के लिए, मतलब कि प्रेसिडेंट के एज अ प्रेसिडेंट निर्वाचित होने के लिए क्या-क्या योग्यताएं होनी चाहिए। फिर है प्रेसिडेंट की ऑफिस की क्या-क्या कंडीशंस हैं, ठीक है, प्रेसिडेंट के ऑफिस के क्या-क्या दशाएं हैं। फिर है आर्टिकल 60, ये क्या कहता है? ओथ और एफर्मेशन बाय द प्रेसिडेंट, यानी जो राष्ट्रपति शपथ लेते हैं उसके बारे में है ये आर्टिकल। फिर आर्टिकल 61 मोस्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है ये, कई एग्जाम्स में पूछा जाता है और पूछा भी जाएगा कि महाभियोग, जिसे हिंदी में महाभियोग कहा जाता है, तो राष्ट्रपति का महाभियोग ये आर्टिकल 61 में है। फिर आर्टिकल 62 क्या कहता है? Time of holding election to fill vacancy in the office of president and the term of office of person elected to fill vacancy. इसका मतलब है आर्टिकल 62 में है कि जो प्रेसिडेंट का जो इलेक्शन होगा उसको हेल्ड करने का समय कितना है, ठीक है, और and the term of office of person elected to fill casual vacancy, यानी कि जो वैकेंसी है उसका जो term of term of office है उस व्यक्ति का वो कितना होगा, ठीक। उसके बाद है आर्टिकल 63। आर्टिकल 63 क्या कहता है? The vice president of India, यानी भारत के उपराष्ट्रपति के बारे में। फिर आर्टिकल 64 क्या है? The vice president to be ex officio chairman of the council of states. Council of states यानी राज्यसभा, ठीक है। और राज्यसभा के बारे में किस आर्टिकल में है? आर्टिकल 80 में है, वो हम आगे पढ़ेंगे। तो जो उपराष्ट्रपति होता है वही चेयरमैन होता है राज्यसभा का।